सबसे पहले तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आपने लुस्थेंट वीडियो की जो प्ले लिश्ट है जो भी हमने इस चैनल पर वीडियो बनाए थे वो आप सभी को पसंद आए वो धन्यवाद इसके लिए था और आज के इस वीडियो में मैं आप से क्या बात करूंगा वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो पर और वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि प्लीज अगर आपने अब तक ये कोटेशन सामने जो लिखी है अगर आपने अब तक वो नहीं पड़ी है तो मैं कहना चाहूंगा सबसे पहले आप उसको रिट करें और एक मिनट इसके बारे में थोड़ा सा विचार करें चलिए शुरू करते हैं आज का अपने ये वीडियो देखिए इससे पहले हमने काफी सारे पार्ट पार्ट वन पार्ट टू त्री पोर और फाइब डिसकस करा और अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा है या फिर आप इस वीडियो पसंद आएगा और ये भी वीडियो पसंद आएगा अगर वीडियो पसंद आएगा तो पिली इसको लाइक करिएगा विदाव टेनी डिले मैं सुरू करता हूँ आज का अपना ये वेडियो देखे इसमें हम बात करेंगे पुस्य भूती वन्स या वर्धन वन्स के बारे में देखे गुप्त वन्स के पतन के बाद जी नए राजवन्सों का उद्भव हुआ उन में मैतरक, मोखरी, पुस्य भूती, परवर्धी, गुप्त और गोण परमुख है ठीक है और इन डाजवन्सों में पुस्य भूती वन्स के सासकों ने सबसे विसाल समराजे स्थापित करा अगर बात करें आपको एक्वग्जाम में देखी, क्या होता है, कि एक्वग्जाम में आपको कैसे क्वश्एंस पूछ सकता है वो भी हमको आज इस वीडियो में ठोड़ा सा जज़ करना है कि किस तरह से वो क्वश्एंस हमारे समने प्रजेंट कर सकता है देखिए जो वंस थे वंसों के यह सब नाम है लेकि उन में से जो था आपका पुस्चे भूती जो वंस था इनके सास को ने सबसे विसाल समराज्य स्थाफित करा आपसे यह तो कोशन्स नहीं पूछेगा अब हम थोड़ा सा आगे नेक्स थोड़ा पॉईन वह बढ़ते हैं कि बूस्चे भूती वंस के संस्थापक बूस्चे भूती था देखिए पुस्चे भूती वंस का संसतापक कौन था अपसे इक्जाम में ये questions कई बार पूछता है तो आप याद रखेगा पुष्टे भूती बंस के संस्तापक थे पुष्टे भूती राइट और इनकी जो राजधानी थी इनकी capital थी वो थी थानेसवर आप याद रखेगा ये इनकी capital क्या थी इनकी capital थी थानेसवर और उसके बाद य आपका SSC exam में नहीं पूछेगा नहीं अगर आप SSC अगर आप state pieces के त्यानी कर रहे हैं तो वहां पर आप से केवल ये पूछ सकता है कि थानेसवर किस state में है तो यह हरियाना में और वर्तमान थानेसवर नामक इस्थान है जो आज भी है करनाल जिले में अगर आप जाए कर पूछें थानेसवर नामक इस्थान कहां पर है वहां पुछें थानेसवर इस्थान कहां पर है शायर आप लोग अगर वहां से बिलॉंग करते तो आपनी ये स्थान देखा भी होगा ठीक है अब फ्रहें में बढ़ता हूं next point की और आपको पला चला अब तक की पुस्ते भ हटारक और महा राज धिराज जैसे सम्मान जनक उपाती धारण करी आगे बात करते हैं कि परभा कर वर्धन की पत्नी ये सोस्मती से दो पुत्र मतलब उस्ते उत्पन हुए एक था राज्य वर्धन और था एक हर्स वर्धन ठीक है और देखिए इस वीडियो पॉइंट नहीं आ फॉड ग्रेक से नहीं भीडियो को समस्माओड तो अब आपको उस ओडियो इर दिक्कट है तो यहां भी दिक्कत है तो आपको जहां प्यारे बच्छ आप पड़ो कोई दिक्कत नहीं है बस टार्गेट यह है कि आपका इस साल स्लेक्शन होना चाहिए और मेरी और से आप सभी को आल दा बैस देगे आगे हम बात करते हैं दो पुत्र के प्राप्ती हुई राज्य वर्धन और और हर्स वर्धन इसके बाद में क करकि राज्य वर्धन ने परंतु देव गुप्त के मितरि GB on नरे से संक्ष ने धोका देकर राज्य वर्धन की भी क्या करदी हत्य कर मतलब देव वुप्त को मारा था राज्य वर्दन ने और राज्य वर्दन के भी इसी दरह से डैस हुई या फिर हत्य हुई आगे बात करते हैं कि ससांग सैफ धर्म का अनुआई था इसने बोधी वरक्ष को कटवा दिया था भी ठाट हम घाट अब याद रखें कि यह कुश्ब काफी इंन पार्ट है आगे हम बात करते हैं कि राज्य वर्दन की मिर्तुू lif 6006 शूरे में सौलेवर्वर्ष के अवस्था में हर्श वर्दन खांएसवर्द स्वर की गद्धी पर बैठा था ये बैठा था सौला वर्स की अवस्था में, ठीक है, हर्स को सीला अदित्य के नाम से भी जाना जाता है, किसको सीला अदित्य के नाम से जाना जाता है, तो आप शाद करी का हर्स, ठीक है, तो इसका एक निकनेम भी था, इसका एक अन्य नाम भी था, हर्स का, वो क्या था, वो उसे अपनी राज़ानी बनाया हर्स और पुलकेसिन सेकंड के बीच नर्मदा नदी के तट पर युद हुआ जिसमें हर्स की पराजय हुई आगे बात करते हैं लिखे किस किस के बीच में कौन सा युद हुआ हर्स और पॉलकेसी नियुक्त के बीच में एक वार हुआ कौन सी नदी के किनारे हुआ तो आप याद लगएगा नर्मधा नदी के किनारे और जिसमें क्या हुआ था जिसमें हर्स की क्या हुई थी हर्स की प्राजय हुई थी तो यह पॉइंट काफी अच्छा important point है आपके exam से point of a से की हर्स और हर्स ने किसके साथ नर्वदा नदी के तड़ पर युद्ध करा था आपसे एक questions यहाँ पर यह बनता है इसका right answer क्या है वो आपको आप सामने पता है हर्स और पुलके सिर्ग सेकिंड के बीच में कौन सी नदी के तड़ के किनारे युद्ध हुआ था second question यहां से बन गया इसका answer क्या है यह मैं आपको नहीं बताओंगा बिल्कुल भी ठीक है अधिक्यारी अच्छे से नहीं कर रहे हैं मैं आपको यह इसके सासंकाल में भारत आया था और यह questions कई बार ऐसे से एक्जाम में पूछा भी गया है और आगे भी पूछा जाएगा और आपको इसका answer आता भी होगा अगर आपको त्यारी करते हुए six months से उपर हो चुका है तो अगर आपको six months हो चुका है तो आपने common सी बात है काफी basic चीजे पढ़ी होगी पहले से और mock test भी एकाद आपने solve करे होंगे लगाया होंगे mock test तो वहाँ पर ये questions आपको देखने में मिल जाता है ठीक है यहां से questions बनता है आपके सामने तो यहां पर मैं आपको बता तो कि हैंसां को यात्रियों में राजकुमार नीती का पंडित एवं वर्तमान साक्यमुनी कहा जाता है देखिए साक्यमुनी किसको कहा जाता है यह आपके exam में प्रिलिम्स exam में यूपी में कई पर पूछा पर आया था है 2009 में 2011 में और 2007 में ठीक है तो आपको इसका नाम बड़े ध्यान से याद रखना है नोट करना है और अभी तुरंट इस वीडियो को पॉस्ट करिए और इसके नाम को याद करिए साक्यमुनी याद रखना साक्यमुनी आम बिल्कुल याद रखेंगे इसको आगे हम बात करते हैं देखो 643 इसवी एवं 645 इसवी में दो चीनी दूथ उसके दरबार में आये थे किसने चीन में वेज़े क्या रिजन था यह बैक में कुछ काफी स्टोरी है तो इसके अभी आपको आवशकता नहीं है ठीक है आगे जो पॉइंट है अगला पॉइंट क्या करे प्राप करे वो था आपका हर्स कौन था हर्स आगे बात करते हैं देखिए हर्स के पुर्वच भगवान सिव और सूरे के अनन्य उपा सकते प्रारंब में हर्स भी अपने कुल देवता सिव का प्रमभक्त था चीनी यातरी हिंसांग से मिलने के बाद उसने बोध ध राज्यासरे के रहा पर्दान करा और बाद में वह क्या बन गया पूर्ण बोध बन गया यह सब बात कर रहे हैं हम लोग हर्स के ठीक है ना हर्स बात में क्या बना हर्स बात में एक बोध बन गया देखे हर्स के समय में क्या हुआ नालंदा महावीर महान बोध धर्म की सिक्ष वो नाम है हर्स आगे हम बात कर रहें कि हर्स के समय में परियाद में प्रती पांचवे वर्स एक समारो आयोजित किया जाता था जिसे हम क्या बोलते हैं जिसको हम किस नाम से पुकारते हैं इसको हम पुकारते हैं महा मोक्ष परिसद क्या महा मोक्ष परिसद कितने वर्स के बा आप तो आप यह अच्छे से याद रखेंगे यह नाम और कितने वर्ट बाद होता था यह उता था पांच वर्स के बाद और किसके सासनकार में उस समय ते आपका हर्स राइट आगे बढ़ते हैं बच्छो कि कि बाणभट हर्स के दरबार कभी थे उनका नाम था बाणभट उन्होंने हर्स चरीत एवं कादंबरी की रचना करी पिरिये दर्शी का रतनावली तथा नागानंद नामक तीन संस्क्रित नाटक गरंथु की रचना हर्स ने के थी कहा जाता है कि दावक नामक कभी ने हर्स से पुरुषकार लेकर उसके नाम से ये तीनो नाटक लिखे थे मैं अगे रिपीट कर रहा हूं देखिए कि पिरिये दर्शी का रतनावली तथा नागानंद नामक तीन संस्क्रित नाटक थे गरंथ थे इनकी रचना किस ने करी थी ये रचना करी थी आपकी हर्स में ठीक है रचना कर कौन था हर्स आगे बात करते हैं कहा जाता है कि धावक नामक कभी ने हर्स से पुरुषकार लेकर उसके नाम से तीनो नाटक लिख दिये ठीक है बस आपसे ये पूछीगा कि इनकी रचना किस ने करी थी रचनाकार कौन थे तो इन सब तीनों के संस्कित के नाटक ये गरंद थे और इसके रचना करी थी वो करी थी हर्स ने ठीक है आगे हम बात करते हैं कि हर्स को भारत का अंतिम हिंदू समराड कहा जाता है भार किस नाम से फुकारा जाता था किस नाम से उनको जाना जाता था तो सचीव आपको options में बहुत कम देगा लेकिन अगर आपके exam की तैयारी काफी अच्छी है तो आपसे सचीव पूछेगा exam के तैयारी अच्छी नहीं है तो ग्रह वैसे खरब हो जाते हैं तो आपसे आमत्य क्या लोगपाल सब्द की उत्पत्ती सबसे पहले कहां पर हुई थी किसके कौन स्टैंबेश आ सकता जिसने पहली बार लोगपाल यह वर्ड को इस्तेमाल करा तो यह हर्ष चरीत में परांती सासक के लिए एक लोगपाल सब्द का निर्मान हुआ लोगपाल बनाया जाता थ जिले की संख्या थी विसे का परधान विसे की पाठक होते थे आगे चैने सासं की सबसे चुटी खाइब कर WOW नाम क्या था है यह है आगे चौई इए प्ल amend को छाट या भाट कहा जाता था पुलीस कर्मियों को चाट या भाट कहते थे हम कहते न वहे पोली बोला बंदा यह время बं गया तो पुलीस पा delivered करते था क्रमियों डरां। तो आगे में बात करता हूं आपसे दच्छिन भारत के परमुक राजवन्स काफी अच्छा इंपॉर्टेंट होंगे पूरी लाइन आप पड़ सकते हैं वीडियो को पास करके लेकिन मैं उस के बारे में बात करूंगा जो आपके एक्जाम के पॉइंट अवे से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है सबसे पहले हमको पता हुनी से संस्थापक के बारे में संस्थापक का नाम क्या है तो इसका नाम था सिंख विश्णू और इसने कब से कब तक राज करा 575 से 680 तक इसने पूरा अपना स्थापना बनाई रखी और इसकी जो कैपिटल थी राजधानी थी यह आपसे एक्जा वहां पर इसकी गया थी यह और यह संस्थापक था प्लवन्स का वह वैश्र धर्म का अनुवाई था देखिए पहले के जितने भी सास्था कुआ करते तो वहां पर आपसे एक्जाम में धर्म के बारे में भी एक्जाम में पूछ लेता है तो इसलिए मैं अपने मैक्सिम ज दो भी होते थे वह किस धर्म को मानते थे वह हमेशा वीडियो में एड करता हूं यह होता है कि देखिए पहले के हमें पता है संस्थापक कौन थे कापिटर क्या थी हम कभी कभी चोटी मुझी चीजों पर धिहान नहीं देते और वहीं हमसे एक्जाम में पूछ लेती है फि बिश्ण को दर्बार में रहते थे पञवांस के परमुक शासक कौन को थे उनका का जो काल करम था उनका साथन का नंदी वरमन नञ maior न पे यह थे अप्राजीत 879 से 897 में मत्विलास प्रहसन की रचना जो करी थी वो करी थी महिंदर वर्मन नहीं और महा बलीपुरम के एक कास्म मंदिर जिने रत कहा जाता था का निर्माण पल्लब राजा नर्सिंग वर्मन प्रत्थम के द्वारा करवाया गया था रठ मंदिरों में सबसे चोटा दूरापदी रथ है जिसमें किसी परकार का अलंकरण नहीं मिलता है अलंकरण मतलब कि झारते 파ाहन याद रखेंगा आगे हम बढ़ते हैं देखेंड प्रत्थम की उनकरौण कि उपादी नर्शिंग वर्मन पर्थम ने धारण की थी आगे है कि अर्बो के आक्रमन के समय पल्वो का सासक कौन था उसका नाम क्या था अर्बो का जब आक्रमन हुआ था उस समय जो पल्वो का सासक था उसका नाम क्या है उसका नाम है नर्ज सिंग वर्मन सेकेंग उसने राज सिंग मतलब राजाओ में सिंग आगम पिरिया मतलब सास्तुरों का प्रेमी और संकर भुख मतलब संकर का भक्त की उपादी धान करी थी देखिए इसने तीन उपादी करी थी धारण एक तो करी थी थी राज सिंग की माम क्या है तो इसका का नाम जो था वहां का दिखिए जो पॉइंट है वह कि कि इसने केलास मंदर का निर्माण कराया था जो हाया थुछेगा तो आप याद खेगा बहुत रहे हैं यह काँची में देखिए जिसे राज सिद्शवर मंदिल भी कहा जाता है आप से ध्कलास मंदिल का निर्माड पूछे या फिर आपसे पूछे वह यहां पर क्या जा फिर आफ से पुछे हैं राज सिद्शवर मंदिल का निर्मा लन किसमें कराया था तो आपको दोनों चीजें ही याद रखनी है ठीक है देखे अब आगे हम बात करते हैं देखिए कि दस कुमार चरीत के लेखक कौन थे उनका नाम था धंडी नर्सिंग वर्मन के दरबार में रहते थे देखिए यहां तक तो पुरा हो गया आगे हम बात करते हैं देखिए परसीद वैशनम संथ जिनका नाम है क्या तिरुमडई अलवार नंदी वर्मन दित्ते के समकालिन थे अगला जो कुश्चन से वो है आपका राश्ट्रकुट राश्ट्रकुट राजवन्स का संसापत दंती दुर्ग 752 इस्वी था इसकी के प्रमुक सांसक थे कौन कौन कृष्ण परतन में दुरूब गोविन तृतिय अमूग वर्स एकंड हए पर क्रिशन सेकन्ड अंद्र थड और कृष्ण धर यह तो थे इनके साथ ठीक है राश्ट्रकुट राश्ट्रकुट रसके आप से साथा का नाम कोछ नहीं पूशए कर लेंगे देखे यहां पर है आप का करा समंदिर का मंदर का निर्मार निर्मार और निर्मार नमार दोनों में फरत है तो दोनों में तो स्ब्सक्राइब यह नाध है केवल एक संभावन बहुत अधिक होती है तो आप इस को यात करिए और आप उसका नाध पर ना मात करना करना आगे है कि धुरूफ को ठालवर्स भी कहा जाता है रुप को और नाम से जाना जाता है तो इसने देगाताइब आगे हम बात करें देखिए पर संग के और तो कि इसको नश्कान करा देखिए और अमो संग करें तो महां पर मैक्सिम पर अनुवाई मिलता है क्या करते हैं बच्चे अनुवाई मैं अगेन डिपिट कर रहा हूं इसलिए मैं आपको इस पर फोकस कर रहा हूं ज्यादा फोर्स भी कर रहा हूं कि आप इसको नोट करेगा और याद करेगा अनुवाई कौन-कौन था अब देखिए इसने कंड़ में क्या करा था कभी राजमार्ग की देखिए अगला पॉइंट है कि अगला जो प्लुइंट है कि अमोगवर्स ने तुग travelers के दरवार में रहते थेricularly है वो है देखिए अगला जो पॉइंट है वो है कि अमोग वर्स ने तुग भंद्रा नदी में जल समाधी लेकर अपने जीवन का अंत करा था बसलब वो जल में उसने पुरी समाधी ले लिए अपनी जल में वो डूब गया था इस तरह से अपना अंत करा था तो काफी अच्छा कुशन से यह है कि अमोग वर्स में अपने अंतिंपल कहां पर बिदाए आप से पूछता है या पिर उसने समाधी कौन से ले थी आपको मोन समाधी या इस तैपी को समाधी देगा लेकिन आपको याद रखेगा जल समाधी के द्वारा इसने अपनी अंत करा था स् अच्छा कि यह युद्व में नहीं मारा गया था इसने अपने स्वेच्छा से जल में समाधी ध्यान करी थी अमोग वर्स में और कौन सी नदी के तट पर वापसा में देख रहे हैं तुंग भद्रा नदी के तट पर देखे इस तरह के काफी लोग पहले समाधी लेते थे इसके लिए बड़ी हिम्मत का काम चाहिए थेक है तो आप बस केवल हिम्मत में छोड़िए आप यह याल मत करना हिम्मत का काम चाहिए वह तो पता ही है क्या है बाकि विल्वार है सो बात लगए देखे अमोग वर्स ने तुंगमद्रा नदीक में जल समाधी लेकर अपने ने बाइन जीवन का अंति किया थह ग्यां मैं अरभ निवास्ति अलम सुधी भारत आया था इसने तंकालीष पुट्ट को भारत का सर्वेस्थ स소 कहा और रासटकुट मेंस का अंती महांसास कर्षिञ था जाद केगा क्रिशन थर्ड था इसी के दरबार में कन्नण भासा के कभी फोन रहते थे जिनोंने सांती पुरान की रचना करी आगे बात करते हैं देखिए कल्याडी के चालूप के तैलप सेकेंड ने 973 इसमी में करक को हरा कर राष्ट को राज्ये पर अपना अधिकार कर लिया और कल्याडी के चालूप के बंस की नीव किसने डाली इसका राइट आउसर क्या है वो आप सामने देख रहे हैं अब में ब यह कहां पर है यह महराष्ट में और निर्मान कराया था राष्ट कोटों ने आप याद रखे इसका निर्मान देख रहा आगे बास करते हैं हैं उनकी पुल संक्या है नकी तो है तो इसमें एक से बाराद तक प्योंते उसमें जो रचना करी गई या वह यह दिखाती है कि वो ध्रम से संबंदित हैं और 13-39 तक हिंदूों में एवं 30-34 तक जैनों की कुफाए हैं आगे हम बात करते हैं देखिए राष्ट कुट सैव वैशनव साक्ष संप्रदाय के सांसा जैन ध्रम के भी उपासक थे यह साक्ष संप्रदाय के तो थे साथ में यह जैन ध्रम के भी आगला जो पॉइंट है वह आपका रैस्ट कुटो ने अपने राज्यों में मुस्ल मान वेपारियों को बसने ठथा इसलाम के पर्चार की सुक्रेती किसने कहा कि मुस्लिम हैं θαह कर सकते हैं और सबस्थ थे सकते हैं ुइसके सुकुरेती किसने दी तो यह शूक्रेटी दी पॉइंट है लिकित नोट मत करिए वीडियो को पॉस्ट करिये याद करिए कुछ चीजे होती है कि कल पे नहीं छोड़ सकते उसको तुरुम आपको याद करना ही करना पड़ेगा अगर आप आपकी इमानदारी के सांद तेयारी कर रहे हैं अगर आप जाने या वक्त जाने य मानने या खेट आगे हम बात करते हैं देखिए चालोक के अवर इसके पर्मुक सासक हुआ करते थे यह सब सासकों के नाम है तेका आप से नहीं पुछेगा आपसे पुछेगा केवल सिंपर क्यों कि राजधानी क्या थी और इसकी स्थापना किस ने गड़ी थी अगरा पॉ देखिए था लुगलों के भी बहुत सारे राजा आए बहुत सारे गए लेकिन सबसे इमपोर्टन बात यह कि कि किसने मैक्सिमम कारेकरा जिसका कारेकर काफी सुप में रहा किसने रिकास करा तो अम पर्स इसकी पॉइंट है इस वह सब पर्ताबी सासक्ता आपका विक्रमा इसको याद करिए और आप से इसक्जाम में यहां से कोशन से पूछता है कि यह किसके दरबार में रहते थे ठीकर यह रहते थे विक्रमादित्या पोर्थ के दरबार में अगला जो पॉइंट देखिए मिताश्रा जो था वो था इस गरंत की रचना महान विभेविता विज ऐस डाला गया है चालोक क legislators मतलब आवं बात करें चालों कर रहे में अब इस के इंपॉर्ट मुइन कहीं अवाति ittहां वाटभी एसकिंख ने वात्पि के चालों करें तैं सब से पहले हम को इस्धाइपक पता होने चीए और पता होने इada क्या एकले यह तेका इस बंस का परमुक सासर कौन कौन थे सासकों के नाम दिए गए हैं आप इसको पढ़ लें और नोट प्रीज ना करें तो भी चलेगा कोई दिक्कत नहीं है अगर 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 यूपीस की त्यारी कर रहे हैं इस वीडियो को यूपीस के माइंड से देख रहे हैं तो मैं आपक को रहे हैं ऑज बहुत है जीने नाम मनें और यह बनाया था आपका पूल के deux साकेंड ने पार मेश की उपादी ध्यख्छन है तेसे आपको रश्खन को रखेंढ पदी कि उपादी करी थी तो तो यह आप याद रही इनका नाम पुलकेशिन सेकेंड ने हर्सवर्दन को हरा का परमेश्वर की उपादी धाण करी थी आगे बात करते हैं कि हम पल्लवन्सी सासर्ट नडसिंग वर्मन पर्थम ने पुलकेशिन सेकेंड को लगबग सिक्स पोटीटू इस में प्रास्ट किया और उसकी राँज़णी बदामी पर अधिकार कर लिया संभब्त है इसी युद में पुलकेशिन सेकेंड मारा गया था और इसी विजय के बाद नर्सिंग वर्मन ने वाता पिकोड की उपादी धाण करी थी किसने करी थी जाकिर अप किसकी गुफा में यह सब कारियर करते हुए दिखाया गया है आगे बात कि निर्मान करता कौन था यह था केड़ती वर्मन और मालवा को जितने के आगे बात करता हूं कि मैं इस मस का अंतिमराज कौन था अंतिम रज कि बात कर रहा हूं मैं आपका के वर्मन दिखना करते हैं किर्ति वर्मन दीति है इसे इसे की सामन्त दंति दुर्ग ने प्रास किया था और एक नई सद्थापना करी थी अगे हम बात करते हैं चालूक के बनस वन्स को बोलते हैं व्य व्यगी भीक्षरिय कैपिटल थिर व्यगेर आपक। देखें हमने ऊपर पड़ा था ठीक है इसमें लिखा था आपका वात्पी तो वात्पेस की कापिटल से चालो के बाद करना है चालो के बाद सब्सक्राइब करते हैं बेगी के चालो के बंसका संस्थापत विश्णु वर्धन था अब इसकी कापिटल चेंज हो गई वह गई दिक किसे पर्भ मुख साथ क्व कि पर्धंग और इंद्र वर्धन विश्ण वर्धन दित स्थिया फ्हसी अधिवर्धन थाड के उसका पर्तापी रजा था वह था वीजा रिप्टल करतें जिसका सेनपदी कौन था पढ़रंग अब करता है चोल वंस प्ली च्रु वह यह पर स्थापित हुआ और इस वंस की संस्थापक कौन थे इसके तरकर पड। आगे बात करते हैं एक ऑपर विजयपाने Bas Anh अधित्य पर्थम ने को दंड राम की उपादी ध्राण करी थी और चोल वंस का पर्मुक राजा थे प्रांतक फस्ट राज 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 फस्ट राज इंदर फस्ट राज इंदर सेकिंड एवं कुलो तुंग ठीक है बाकि देखे इसमें यहां से उपर से नीचे तक कुछ खा अगर आपको यह पसंद नहीं किया धर्म का नुवाई यार मुझे पढ़ना नहीं है तो देखिए आपकी पसंद ना पसंद से कुछ नहीं होगा ऐसे सी डिबार्मन आपको कॉल करके एक दिनी एक्जाम से पहले नहीं पूछेगा से कौन से पेबर सैट करना है तो आपको अच्छा लगता है इसने मतलब नहीं है मतलब को इससी को पसंद आपको इससे फरक होना चीए सेलेक्शन के बाद फिराप करें सब सबस्दे कोई दिक्कत नहीं तेकि आगे मात करते हैं कि चोल समझेगा सरवादिक विस्तार जो करा था वो करा था राजिंदर फस्ट ने औ और इसके सहसन काल में इसका विस्तार सुश्ब्स जादा हुआ था चोल सम्रज्जे का और बंगाल के पाल सहसक महिपाल को पराजित करने के बाद में रायंदर फस्ट ने क्या करा था कौन सी उपादी गंग गोट चोल ठीक है ना गंग कोड चोल की उपादी इसने धरण कर रहा था चोल गंगम जो नामक जो विसाल तलाब है उसके निर्मान के उसने कर रहा था अगला जो पूइंट है गजनी का सुल्तान मेहमूद राजिंदर पर्थम का समकालिन था अभी आप से बात करता हूं कुछ कर के बारे में मलब इसके काल में कुछ भूमी के परकार थे च उसका नाम था आपका बहलन घञाए और अगला जो पॉइंट है आप वह है ब्रहम दे मतला ब्रहमडों को उपार में दी गई भूमी को किस नाम से जाना जाता था तो उसका नाम था ब्रहम मतलबह चाहां किसी विद्याह लेकर रखाब कर के भूमी क्या करती थी साला आगे, हम बात कर देखिें संपूम्र च जो समराज्य 6 प्रांतों में धिवाइट था हुए था आगे जो सब्सक्राइब किस नाम से तुकारते थे वेपादी जो सभा होती थी उसको बोलते हैं नगरम चोल काल में भूमी कर उपज का एक त्याही भाग हुआ करता था और गाव में कारी समयती के सदिस्ता के लिए जो वेतन भोगी करमचारी रखे जाते थे उन्हें मध्यस्त कहते थे और ब्रहमन को दी गई कर मुक्त भूमी को चतुरवेदी मंगलम एवं दान दी गई भूमी भ्रहमदे कहलाते थी चोल सेना का सबसे संगडित अंग था क्या पदाती सेना और चोल वंस में कासू सोने के सिक्के होते थे तमिर कवियों में जे नवगोदर परशिद कवी था जो कोलू तुं परथम का राजकवी था उसके रचना थी कलिंग तुपाणई ठीक है यह आपसे रचना भी पोस्त रखता है और रचना क्या थी रचना का नाम था कलिंग तुपाणई बागी और क्यों खास इंपॉरिंट इसमें नहीं है बसके वर एक इंपॉरिंट और यहां बनता है कि पंडित राजिंद्र फर्ष्ट के गुरू थे बहुत ही कम कोशन से पूछा गया बढ़ी MDS में एक दू बार पूछा गया तो इसको भी नोट कर सकते हैं राजिंद्र फष्ट जो थे क्या थे गुरू थे आगे हम बात करते हैं अगले पॉइंट के की चोलो की राजधानी कि काल करम के अनुसर को थी काल क करम को कशा की कुरू का थी विदी करल में कौन से समयती करती ही उस समयती का नाम क्या था अगले जो पॉइंट है आपका चोल काल में आम वस्तियों के अधान परदान का अधार धान था और अगले जो पूझत है विष्णू के उपासक, अलवार एवन देखे विष्णू को जो पूच्छे थे, उनकु जो मानते थे विष्णू भगवान को वह खिलते थेवार और देवगिरी के यादव वंस के स्थापना बिलब पंचम ने की थी और इसके कैपिटल थी देवगिरी इस वंस का सबसे पड़तापी राजा जो था वो था सिंगन और इस वंस का अंतिम स्वत्यंतर सासक रामचंद्र था जिसने अलाउदीन के सेनापती मलिक काफुर के सामने आत्म संवापन किया अगला पॉइंट है वह आपका होई सल्वन्स द्वार समंद्र के किस्थापना कने और इस थापना करी थी विश्णु वर्धन है और विश्णु कि कि वर धन ने कप करया था ग्यारा सो सत्रा 2014 city में अग lunar जो पॉईंट है वह आपका ऑय तहां निदु कि वो थी आपके द्वार समुन्द्र क्या थी सा राजधानी वू था कि द्वार समुंद्र अभो हम बात करते हैं कदम फोल की स्थापना निल्ग केsent準 ऐस qu आपना के बारे में बात करी जाए तो मैयूर सरमन ने इसके सापना करी थी और बात करी जाए कि कैपिटल क्या थी कैपिटल थी वन वासी अब आते हैं बात गंगवंस के संस्थापक थे आपका ब्रज हस्त पंचम और इसकी राज़ानी थी कुवलाल और गंग सासक माधफ पर्थम था मतलब दंतक शूत्र पर टीका लिखने वाला गंग सासक जो था माधफ पर्थम जो जो हाइलाइट है केवल उतना उतना आपको लिखना है अपने अपने नोट्स में आगे बात करते हैं देखिए काक्तिय वन संस्थापक बीटा पर्थम चलिवे करते हैं जोड़न के बात करेंगे कि भाल वंस परषानों थी मुंगल्स का शनसता पका जो था संस्तापक था आपका गो पाल और जाजधानी घी आपके मुंगेर आगे हम बात करते हैं कि गोपाल आप तो आपके कांफ़ पुरी विश्विध्याल केस फबना करी थी और पालवंस के प्रमुक, सासर कौन थे, करम क्या था, उसका मतलब की नाम का सही जो नाम का क्रम था, जो क्या था, पर देव पाला अपला, पिर महीं पाला महीं पाला अधी राज की है, हướं था आपका है जिसने क्या कर रा विक्रम सीला विस्टाले कि अपना करी थे लिए उस नाम बता हुए उस सासक का जो नाम था वह था आपका धरंपाल आगे बात करने ग्यारवी सती के गुजराती कवी सोड डल ने धरम पाल को उत्तरापत स्वामे की उपादी से संबोधित किया था ओधंत पूरी के परस्षिद बोध मठ का निर्मान किसने कर आया था? ये कर आया था आपका देव पाल ने आप याद रखेगा यह किस ने कराया था यह कराया था देव पाल ने अगला जो पॉइंट है कि जावा के सैलेंद्रवनसी सासक बालपुत्र देव के अन्रोथ पर देव पाल ने उसे नालंदा में बोध वियार बनाने के लिए पांच गाव दान दिये थे और पाल सासक बोध धर्म का नुवाई था पाल सासक जो था वो किस धर्म का नुवाई था वो भी था आपका बोध धर्म का अक्शली जितने भी पाल रहे वो सभी क्या थे बोध धर्म का नुवाई थे चाहे वो देव पालो धर्म पालो नायन पालो मही पालो या फिर नए प कोन थे वो थे लेक्र आपका जयदेव और अगला वो है आपका ब्रहमड सरवेश्व के नाम थे यह यह रखेगा अग्ला जो कुंशन बनता है आपका इहां पर यहां पर बनेगा अला युद लक्षमान सेन का परधान तरहां याधि सिवा अन्थ त आपयों से एक तदर वत्षारें भॉश्व, सुlt dispos we किस ने करी या किस ने बनवाया तो तीनों में सो कोई भी एक वड़ा को दे सकता है तो को याद रखना है उसका नाम विजैसेन ने देव पाड़ा में परधु मनेश्वर मंदिर मतलब सेव की विसाल मंदिर का निर्मान कराया अगला जो पॉइंट बनेगा आपका कि लक्षम काउन के तो बनेगे का बनेगे कश्मिर के बारे में कश्मिर के बारे में का इसके मृत के बाहर ख Misos पही लेकिन कश्मीर की के mm ourć श्रमान कशा कै का मंदियो कि वारों आप सभी जानते हैं क्रंड़ेट के आप लोगा देख्थे होंगे यह लेक्श जिसपीं हो चुक्या क्या उसकी हालत थी और आज उसके क्या हालात हो चुके हैं तो ठीक है उसके डायम पर कैसे कैसे सासन काल रहे हैं कैसे कैसे वंस है उन सब के बारे में हम डिसकस करेंगे अभी ठीक है कस्मीर पर सासन करने वाले सासक वंस का काल करम कुछ इस प्रकार था पहले आया था कार कोट ठीक है फिर आया उत्पलrons फिर आया आपका लाहुर वंस दैखिए 627 ऐ्स्व डूलब वरधन नामक व्यक्तिने कस्वीर में कारकूर्ट वंस मतलब हिंदू कि उस्थापना करी थी हिंदु की इस्थापना करी थी वह को पॉइंट में किसमीर के यात्रा करी थी किसके सांग में कसमीर ॐ काफियान करी थी पहला कदम रखा था कर्द्र में और कर करीब से जाना था तौँ जो करा है इंसान ने किसके ससरिकाल में डुरन ब्रण को प्रड़र करuing ते दुर लाब बर्ण काफ आखा नमा की पैठी काफिया तो दुल्लब वर्धन एक व्यत्ति का नाम था जिसने क्या करा था कि कस्मीर की यात्रा करने के लिए इंसाम को इंविटेशन भीया था अगले जो पॉइंट है वो था लली ता दित्य मुक्त पिंड और कसमीर का मार्तन मंदिर का निर्मान कुपने कर आया था लली ताधिद्य मुक्ता पिंड ने अग्राइज पोइंट के बाद कस्मीर पर उत्पल निपस्टाइब सफानों जैसे को करा कोड़ वंस पर उट्पल वंस देखें कि करकोड बंस नहीं देखा तो उपर टॉप पर फिरी बार फश्ट ठीक है कि इसस्थान अबंप और सुही ने सिच्वाइवड के लिए रिर्मान कराया। जो यह इस भी था उसमें उत्पल वंस किरान किरानी दीहा एक महत्वा कांशडी सासी का थी देखिए उसके बाद कौन आया था उसके बाद आया था आपका लाहूर वंस या कि लोहार वंस ठीक है बस तीनों वंसों के नाम जो इंपरिंट पॉइंट थे वह बसके हम लोग री संस्विता है का अस्रित कवि कौन था उसका नाम क्या था असका नाम था कलहान के जो आंट बैंट है अफिड़चा अपका जैसिंग लोहार वंस का अंतिम सासक था यह था आपका जैशिस्ट और जिस ने 1128 इस्वी से 1155 इस्वी तक सासन किया और जैसंके सासन के सांथ जैसिंग के सासन के सांथ ही कलहन की राजत रंगडी का विवरण समाप्त हो जाता है अब देखे यहां पर आपसे केवल एक कोश्ण सिहां पर यह बनता है कि राजत रंगडी का विवरन किस के सांत समाप्त हो जाता है कलहन ने राजत रंगडी का विवन दिया था और वह साथ में यी खतम हो जाता है काम रूप का वर्मन वन्स देखे चौथी स्ताप देखे मध्य कामरूप में वर्मन वंस का उद्य हुआ था और इस वंस की पर्तिष्टा कासन स्थापक जो था वो था पुष्च वर्मन था और इसकी कैपिटल क्या थी और इसकी कैपिटल थी प्राग जोतिश अगला जो पॉइंट है वो है आपकेवल और कालंतर में कामरूप पाल समराज्य का एक अंग बन गया था और इसके रावा कुछ नहीं है बस आपके पुछेगा कि पुष्टे वर्मन कौन था यह था आपका इस वंस का पर्तिष्टा का संस्थापक किस वंस की बात कर रहा हू आगे बढ़ते हैं हम लोग कि राजपूत राजवन्सों की उत्पत्ति के बारे में आज हम बात करेंगे अगला जो पॉइंट बनेगा आपका देखिए गुर्जर परतिहार वंस मालवा का सासक नागभट पर्थम था और इसका संस्थापक जो था ठीक है परतिहार वंस का जो परतिहार वंस का सरवादिंग 70 साली इवं परतापी रजा कॉन था उसका नाम किया तो महीरभोज और महीर भोज की अपनी कैपिटल क्या थी इसके एक सब्सकर यस्जपाल और दिलीनगर की स्थापना तोमर नरेश अनंगपाल ने ज्यारवी सतीगे मद्ध्य करी ती घ हैं अब बात करते हैं घढवाल के बारे में गहडवाल इसके राठो्राजवान राठोर राजवर तो तो था याद में खिंधब कौन था चमिर्देब और कैपिल ट्याप्की वाराणनासी मतलब कालती और इस वंत के स्रवादी सवप्किनिर दो जो थे उनका नाम त Trop गोविंस चंद इसका मंबंतरी कौन था वो था लक्शमी धर अठी सास्रों का परिकांद मंदित मतलब बहुत ही ज्यादा ज्यानी फूर उसका नाम कहा था उसका नाम था लक्ष्मी धर अगत Rगा करते हैं इसके पुत्री का अपहन कर लिया पुत्री का नाम क्या था सयोंगी था और जो स्ट्रेंबर से जयाचंद की ये पुत्री थी डॉटर थी और इस वंस का अंतिम साथ जो था वो था जयाचंद और जिसे गौरी ने 1194 इस्वी में चंदावर के युद में हराया था ठीक है इस इस वंस का अंतिम साथ कौन था जयाचंद और जयाचंद को हराया था गौरी ने कब 1194 में अगला जो पॉइंट है देखिए अगला पॉइंट है आपका चाहामान या चोहान वंस चोहान वंस का संस्ताबक था वासुदेव और कैपिटल थे इसकी अहिच्छात्र और जिसन नामक संस्कृति नाटक की रशना करी थी अगला जो पॉइंट है टराइन का यूद है देखे दराइन का यूद मैं यहाँ पॉइंट के बाद कर रहा हो कि एवर्ष के याद बाद हो अगला हुआ यहां सी पूष्टा है तो यह जो है दोनों ही यूद काफी इंपोर्टेंट है दोनों ही एक्जामें के बढ़ पुछे जाते हैं तो इसमें कहूंगा आपसे आप इसको नौट करिएगा और याद करिएगा तुरंट देखिए आज के इस वीडियो में बसकेवर में इतना ही करता हूं ठीक है वीडियो के लैंट जादा बढ़ती है वीडियो का साइज बहुत ज्यादा होता है अप्लोड तरने में लड़ी तो फिलाल मैं इस वीडियो को इन करता हूं और आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने अब तक इस वीडियो के अधर पार्ट जो पहले की जो भी पार्ट है पार्ट नमर वन टो थी पॉर फाइब नहीं देखे हैं तो आप देखिए ठीक है अगर आपको लग रहा हो कि मै अगर आपको बुक चाहिए तो आप आप आडियो प्रेलिश्ट में जाए जी कि वहां पर धेट सारी ऑडियो के घंटे लंबे तक आपको मिलेगी घंट तक आपको सुनते रहे हैं जहां से बैस लग रहा है वैसे करिए बड़ा मैं आपको बोलना चाहूंगा कि वीडियो क आपको पसंद आया तो प्लेज को लाइक करेगा और अगर आप ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि यहां पर मिलेगा आपको धेर सारे वीडियो आप जहिए चेक लिश्ट करिए लिश्ट को चेक करिए और इंज्वाइ अगर तो आपको डोड़े के विश्ट बिल्कुल भी नहीं मिलते हैं तो मैं कहूंगा कि बैल आपन पर किलिक करिए जरूर करिए बैल आपन पर क्लिक सब्सक्राइब के बाद में तो इसी के साथ लेता हूं आपसे अलवीदा मिलता हूं जल देक नए वीडियो के साथ में बाय बाय टेक केर और प्लीज रीड अगें इस कोट इस कोटेशन को इस विचार को प्लीज दुबार से रीड करें और इस पर एक बर मंतन जरूर करें किसका सही अर्थ किया है धन्यवाद